नमस्कार, मैं आशुतोष उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे और आज से हम शुरुआत कर रहे हैं ऑटोकैड 2024 की सीरीज। तो पहले सीरीज में हम जो है शुरुआत से लेकर के और ड्रा टूलबार तक को कवर करने की कोशिश करेंगे और आगे आने वाली सीरीज में अन्य चीज़ों पर फोकस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपको बेस्ट ऑफ लक। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये ऑटोकैड 2024 का पहला विंडो है और यहाँ पर ओपन और न्यू दो ऑप्शन है। न्यू पे क्लिक करते ही एक टेम्पलेट ऑन हो जाएगा जो नया पेज दे दिया और यहाँ पर हम कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। सबसे ऊपर देखें तो इसको बोलते हैं एप्लीकेशन मेन्यू। इधर जो क्विक एक्सेस टूल बार लगे हैं इनकी मदद से हम जल्दी से किसी चीज़ को सेव कर सकते हैं। आगे देखेंगे तो यहाँ पर ऑटोकैड और उससे पहले ऑटोडेस्क लिखा हुआ है। ऑटोडेस्क वही कंपनी है जिन्होंने ऑटोकैड को बनाया है। इसका लेटेस्ट वर्जन 2024 है जो मार्च 2023 में लॉन्च हुआ था। अभी हमने ड्राइंग को ओपन किया है तो डॉट डी डब्ल्यू जी दे रहा है, तो कोई भी नाम रहेगा और उसके आगे डॉट डी डब्ल्यू जी लगा रहेगा। वो इसलिए क्योंकि ऑटोकैड का एक्सटेंशन डॉट डी डब्ल्यू जी होता है। एक्सटेंशन बोले तो एक्सटेंशन ही फाइल की पहचान होती है। जैसे हम अपने नाम में सरनेम लगाते हैं वैसे ही सभी सॉफ्टवेयर का एक एक्सटेंशन होता है जिससे हम पहचान सकते हैं कि ये कौन सा ऐप में खुलेगा। आगे देखेंगे तो ये है मेन्यू टैब और इसमें जो है ढेर सारी टैब लगे हुए हैं। जिस भी टैब पे क्लिक करेंगे उसमें जो है अलग-अलग एक ग्रुप बने हुए हैं। इन ग्रुप्स को हम बार बोलते हैं, यानी इनको हम पूरा लैंग्वेज में टूल बार बोलेंगे। तो यहाँ पे ड्रा है तो ये ड्राइंग टूल बार है, यहाँ पर मॉडिफाई है तो मॉडिफाई टूल बार है, यहाँ पर एनोटेशन है तो एनोटेशन टूल बार है। इसी प्रकार आगे भी है। ये है क्यूब, इसकी मदद से हम ऑब्जेक्ट को रोटेट कर सकते हैं और उनके अलग-अलग व्यूज को देख सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पर ढेर सारी, यानी इसको नेविगेशन टू नेविगेशन बार बोलते हैं और इसकी मदद से हम किसी चीज़ को पैन, जूम, रोटेट, एक्स्ट्रा कर पाएंगे। नीचे आते हैं तो इसको बोलते हैं कमांड बार और इसे स्टेटस बार बोलते हैं। यहाँ पर एक्स वाई दिखाई दे रहा है, इसको हम कोऑर्डिनेट सिस्टम बोलते हैं।
यहाँ से भी हम अलग-अलग व्यूज को देख सकते हैं, ऑब्जेक्ट के ओरिएंटेशन को चेंज कर सकते हैं और उनके अपीयरेंस को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं ऑटोकैड का। तो ऑटोकैड को शुरुआत करने से पहले हमें क्या चाहिए कि किसी भी चीज़ की यूनिट लेनी होगी, क्योंकि जो हम काम करने जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं किसी न किसी पैरामीटर में होगा। वो पैरामीटर एम एम हो सकता है, सी एम हो सकता है यानी सेंटीमीटर हो सकता है, या फिर इंच हो सकता है, कोई भी। तो यूनिट चेंज करने की ज़रूरत है ताकि हम कुछ लंबाई, लेंथ भी जो भी मापना हो माप पाएंगे। तो उसके लिए हमने यू एन प्लस एंटर किया और यहाँ पर है डेसिमल और प्रिसीजन में हम थोड़ा सा जीरो को कम कर देते हैं। यहाँ पर इंच से हमने मिलीमीटर में कर लिया और यहाँ पर इंटरनेशनल है, हम इंटरनेशनल रहने देते हैं और ओके कर देते हैं। इसके बाद से बारी आती है कि हमें कितने एरिया में काम करनी है, यानी कि हम एक लिमिट तो सेट करेंगे कि जो ड्राइंग एरिया है इसमें हम कितने एरिया में वर्क करना चाहते हैं। तो फिर देखते हैं क्या करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया रेक्टेंगल और इसमें हम टाइप करते जीरो कॉमा जीरो। वो इसलिए क्योंकि ओरिजिन का जो डिस्टेंस होता है वो एक्स से भी जीरो होता है और वाई से भी जीरो होता है, इसलिए ये रेक्टेंगल ओरिजिन से बनना शुरुआत होगा और इसकी हम लेंथ और विड्थ दे सकते हैं। मान लीजिए हमने 50 टैब की दबाए दूसरे बॉक्स में जाने के लिए और 50 फिर से दे दिए, तो ये 50 इंटू फिफ्टी का रेक्टेंगल यानी स्क्वायर बन गया। हम चाहते हैं कि ये स्क्रीन पे पूरा फिट आए, इसके लिए हमने जेड एंटर किया और ए एंटर कर दिया। ये ऑलमोस्ट जो है इस पे ड्राइंग एरिया पे फिट बैठ रहा है। ड्राइंग एरिया की स्पेस को बढ़ाने के लिए हम रिबन के स्पेस को कम कर दें तो ड्राइंग एरिया के स्पेस बढ़ जाएगी। उसके लिए यहाँ पर एक ऑप्शन लगा हुआ है मिनिमाइज टू पैनल बटन, तो हमने इस पर क्लिक किया और ये जो रिबन है यहाँ से यहाँ तक को हम रिबन बोलते हैं, ये क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। जब शॉर्ट हो जाएगा ड्राइंग एरिया ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। लेकिन ये चक्रीय क्रम में है, चौथे बार जब आप क्लिक करेंगे तो जैसा था वैसा आ जाएगा। अब इसमें हम आ गए। अब बात ये है कि हमें इसमें लिमिट सेट करना है कि इसी के अंदर हमें काम करना है, इसलिए हमने L I M I T S limits enter press किया और इसमें देखिए क्या मांग रहा है, लोअर लेफ्ट कॉर्नर, तो हमने लोअर लेफ्ट कॉर्नर को सेलेक्ट किया।
इसके बाद से मांग रहा है अपर राइट कॉर्नर, तो हमने अपर राइट कॉर्नर दे दिया। ये लिमिट तो लग गया, बट हमें इसे अप्लाई करने की ज़रूरत है। तो वो कैसे अप्लाई होगा? L I M I T S और इसको हम ऑन कर देंगे। जब हम ऑन कर देंगे तो हम कुछ भी बनाएंगे तो वो हमारे बाउंड्री के अंदर ही बनेगा, बाहर कितना भी कोशिश करेंगे तो नहीं बनेगा। यानी कुल मिलाकर हमने क्या कर लिया, एरिया को सुरक्षित कर लिया। तो अब मैं लिमिट को हटा देता हूँ ताकि मैं और भी टूल को बता पाऊँ। तो यहाँ पर हमने क्या किया, रिपीट सॉरी हमने लिमिट अप्लाई किया, राइट क्लिक किया और इसको ऑफ कर दिए और इनको सेलेक्ट करके डिलीट कर दिए। अब हम चलते हैं ड्रॉ टूल बार की तरफ। हमारे पास ये ड्रॉ टूल बार है और इनका यूज़ हम किसी चीज़ को बनाने के लिए करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं लाइन से। लाइन का शॉर्टकट एल प्लस एंटर होता है। अगर हम क्लिक करते हैं इसके ऊपर या फिर कीबोर्ड से एल प्लस एंटर दबाते हैं तो ये एक्टिव हो जाता है लाइन बनाने के लिए। लाइन बनाने के लिए कम से कम दो पॉइंट की ज़रूरत होती है और ये दो पॉइंट से कनेक्ट हो जाएगा। जब भी इससे बाहर हमें आना हो तो राइट क्लिक करके एंटर या कैंसिल कर सकते हैं या फिर कीबोर्ड से एंटर या स्पेस बार दबा सकते हैं। अगर बाहर आने के लिए आप शॉर्टकट यूज़ करना चाहते हैं तो स्केप भी काम करता है, यानी स्केप भी कर लेंगे। चलिए देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं। तो सेलेक्ट करने के लिए कीबोर्ड से एल प्लस एंटर या फिर क्लिक करके माउस के लेफ्ट बटन से सेलेक्ट कर लेंगे। बट अगर हम इससे बाहर आना चाहते हैं तो राइट क्लिक करके एंटर या कैंसिल या फिर एंटर या स्पेस बार या फिर स्केप बटन को प्रेस कर देंगे। लेकिन मान लीजिए कि आप लास्ट टाइम लाइन लिए थे और अभी भी आपको लाइन बनाना है, यानी आपको रिपीट करनी है, तो आप स्पेस बार या एंटर या राइट क्लिक करके आप उसे रिपीट कर सकते हैं। लाइन के बनाने को तरीकों को देखें तो लाइन हम सीधा भी बना सकते हैं।
यहाँ से हमने क्लिक किया और फिर हमने क्लिक किया यहाँ पर, यानी कि इसको हम ऑर्थो मोड बोलते हैं। जब हमें सीधी लाइन बनानी होगी तो ऑर्थो पर क्लिक करके हम सीधी लाइन बना सकते हैं। बट अगर हम एंगल में चाहते हैं तो इसको ऑफ करके और यहाँ से यानी जीरो डिग्री से ऊपर चलेंगे तो हमें एंगल का इंक्रीमेंट दिखाई दे रहा है और ये 180 तक होता है और नीचे से भी 180 तक, यानी ऊपर से हम इधर 180 तक आ सकते हैं और इधर 180 तक। तो अगर हम चाहते हैं कि एंगल बनाएं वो भी किसी लाइन के लेंथ के अनुसार, तो हमने यहाँ पर दिया है 11 और फिर अगर हम चाहते हैं कि ये 30 डिग्री पर बने तो हम टैब की दबा लेंगे और 30 डिग्री टाइप कर देंगे, बन गया। इससे बाहर आते हैं। तो अभी हमने जाना कि एंगल में और स्ट्रेट कैसे लाइन हम बनाएंगे। अगर हमने लाइन को सेलेक्ट किया और हमने कुछ बनाया और लगभग तीन पॉइंट हमने दे दिया या उससे अधिक दिए हैं और आपको फर्स्ट पॉइंट से एंड पॉइंट को कनेक्ट करना है, यानी कोई क्लोज शेप बनाना है, तो आप सी प्लस एंटर दबा सकते हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पर लाइन को सेलेक्ट किया और फिर हमने सी एंटर यानी कि राइट क्लिक करके हम इसको क्लोज भी कर सकते हैं। सी एंटर से क्लोज होता है।